हे गाइस, लास्ट वीडियो में हमने देखा था लाइटिंग के बारे में, जो कि था स्काई में, या आप डिफ़ॉल्ट लाइट ले सकते हो। और आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कैमरास के बारे में। तो जैसे ही आप मेन Camera पे क्लिक करते हो, आपको यहाँ पे पांच टैब्स दिखाई देंगे। अगर आपको नया Camera लेना है सीन में तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो इस थर्ड बटन में, यहाँ पर लिखा हुआ है न्यू Camera, तो यहाँ पर आ जाएगा Camera. आप इसको नेम दे सकते हो, for example shot one S H O T zero one. अगर मैं यहाँ से जूम करता हूँ, जो कि अल्ट और राइट क्लिक है, आप देख सकते हो ये जो है हमारा मेन Camera है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो शॉट वन जो है हमारा Camera देख रहा है, ठीक है। तो इसके, इसको मैं चेंज कर सकता हूँ मेन Camera में, या मैं यहाँ से शॉट वन Camera में आ सकता हूँ। तो आप यहाँ अपने सीन के अकॉर्डिंग कितना भी Camera जो है आप यहाँ पर ला सकते हो। अब आते हैं Camera के प्रॉपर्टीज़ में, लेकिन इसके पहले हम इसको डिलीट कर देंगे। Select delete, select delete, select delete. तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो मेन Camera है, जो बाकी सारे कैमरास थे वो डिलीट हो गए। तो इस ट्रांसफॉर्म में आते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्केल है, यहाँ पर आपको ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है। सेकेंड टैब में देखते हैं कंट्रोल यहाँ पर लिखा हुआ है, तो W A S D plus Q E यहाँ पर लिखा हुआ है, और मूवमेंट स्पीड। हालांकि मैं यहाँ पर कभी W S A D select यानी करता नहीं हूँ, लेकिन मैं एक बार करके देखता हूँ क्या होता है। तो डब्ल्यू ए एस डी से इस तरीके से आप Camera को आगे पीछे कर सकते हैं। जनरली अगर मुझे करना है तो मैं अल्ट और राइट क्लिक से करता हूँ और Camera को फ्रेम में रखता हूँ इस तरीके से, लेकिन ये डब्ल्यू एस ए डी भी काफ़ी हेल्पफुल है। ऑप्शंस देख लेते हैं यहाँ पर, तो ज़्यादातर मैं इसको डिफ़ॉल्ट ही रखता हूँ। लिमिट्स में देखते हैं, इसको मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, यूज़ लिमिट्स इन व्यू पोर्ट। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट में चेक मार्क होता है, लिमिट नियर और लिमिट फार। तो जनरली मैं इसको यूज़ तो करता नहीं हूँ, लेकिन आप देख सकते हो ये क्या है एग्जैक्टली, यानी कितना आपका जो व्यू पोर्ट है कहाँ तक स्टक होगा, ठीक है। यानी ऑर्बिट नियर, यानी अगर मैं इसको कम करता हूँ तो देखते हैं ये और जूम होगा। ओके, तो अगर मैं इसको ऊपर रखता हूँ तो आप देख सकते हो ये यहाँ तक ही होगा, इसके आगे मैं जूम नहीं कर सकता, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको एक लॉकिंग सिस्टम कर सकते हो यहाँ पे। ऑर्बिट फार, अगर फार करता हूँ मैं तो आप देख सकते हो और मैं दूर जा सकता हूँ, जितना आप ज़्यादा रखोगे उतना मैं दूर जा सकता हूँ। फिर एक टाइम पर आएगा कि ये लॉक हो जाएगा। ये एक्चुअली काम आता है तब जब आप एक स्पेसिफिक एंगल से ही दिखाना चाहते हो। आप नहीं चाहते कि आपका मॉडल जो है एकदम नज़दीक से जाके जो, जो देखने वाला है वो देखे, तो आप एक स्पेसिफिक ऑर्बिट रखते हो कि इतना तक ही वो जो है ऑब्जर्वर जो है जो देखने वाला है, जैसे Artstation हो गया या स्केचफैब हो गया। इस लिमिट और लिमिट नियर और लिमिट फार को हम ऑफ करते हैं तो हम फ्रीली जो है रोटेशन या जूम कर सकते हैं। जनरली मैं इसको डिफ़ॉल्ट ही रखता हूँ जो भी बाकी के ऑप्शंस है। और हम नेक्स्ट देखेंगे लेंस में, तो लेंस में क्या है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हो फील्ड ऑफ व्यू 45 दिया हुआ है, इसको मैं 35 रख सकता हूँ और क्योंकि ये Camera है तो ऑफ कोर्स इसका एक फ्रेम होगा, तो मैं इसको क्लिक करूँगा जैसे, तो एक फ्रेम आ जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके रेंडरिंग के लिए, आपको समझ में आएगा कि कितना आपका पार्ट जो है रेंडर हो रहा है। यहाँ पे यहाँ पे आप फ्रेम की ओपेसिटी भी आप कम ज़्यादा कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पर ब्लैक हो रहा है, तो जैसे मैं फुल करता हूँ तो यहाँ पर पूरा ब्लैक हो जाता है। इसके जस्ट नीचे पोस्ट प्रोसेसिंग इफ़ेक्ट्स होते हैं, जैसे फोकस हो गया तो फोकस में देखते हैं क्या है, डेप्थ ऑफ फील्ड है जो, तो जैसे मैं इसको क्लिक करता हूँ तो एक डेप्थ ऑफ फील्ड आ जाता है। आप देख सकते हो बैकग्राउंड ब्लर हो रहा है। आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो नियर ब्लर, तो यहाँ पे आप देख सकते हो क्या हो रहा है एग्जैक्टली। इसके साथ आप कंट्रोल कर सकते हो आपके फील्ड ऑफ व्यू को। फार ब्लर आप देख सकते हो, फार ब्लर कम हो रहा है जैसे मैं पीछे लेके जा रहा हूँ, ठीक है। और ये Camera से भी रिलेटेड होता है, किस एंगल में आपका जो है Camera देख रहा है। और यहाँ पर आप जो स्लाइडर है आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। ये सब होने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पर स्वर्ल विग्निटी, तो यहाँ से कुछ नहीं हो रहा है और ना कि फ्लेयर से भी कुछ होगा। और डिस्टॉर्शन में जो है बैरल फंक्शन, ये कभी मैंने यूज़ नहीं किया है, लेकिन आप देख सकते हो कुछ एक अलग ही इफ़ेक्ट यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, जैसे फिश आई जैसे हो गया, या आप इस आरजीबी के साथ भी आप कुछ कर सकते हो अगर कुछ हो रहा है। यहाँ पे, यहाँ पे आरजीबी के साथ कुछ नहीं हो रहा है, तो जनरली मैं इसको डिफ़ॉल्ट ही रखता हूँ। जो इस वीडियो में मैं आपको बताना चाह रहा था कि Camera में क्या-क्या ऑप्शंस होते हैं और क्या-क्या आप कर सकते हो, तो आपको पता चल गया है कि कैसे आप Camera यहाँ पर ला सकते हो और फिर उसकी सेटिंग्स के साथ आप कैसे कंट्रोल कर सकते हो। सो गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और सब्सक्राइब कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं। Till then bye guys.